हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल के उपर बैंक निफ्टी पार्ट शाला आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि वीकली एनलेसिस और मंडे इंट्राडे ट्रेट के बारे में कि हम लोग कैसे करेंगे और यह जो आज की वीडियो होने वाली है यह बैसिकली सिर्फ एक लेवल बेस वीडियो ही नहीं है कि वीकली रेंज निकाल रहे हों लोग लेवल निकाल रहे हो इंट्राडे के निकाल रहों नहीं आप इस वीडियो को देख करके पहले चीज़ तो ट्रेडिंग के करेंगे आज की वीडियो अगर आप पूरी फुल वीडियो देखो गए तो आपको बेसिकली एक चीज नजर आएगी जैसे आपने मुझे पहले देखा होगा सप्लाई जोन और डिमांड जोन के उपर बात करते हुए उसके लेवल्स निकालते हुए उससे अलग हट करके आज एक नए तरह से लेवल्स निकालूँगा एक नए तरह से ट्रेडिंग सेट अगगा आप इस वीडियो को को देख करके स्कते हो और इंट्रैडे हो या सबस्याइब कर behavior सब्से़ सकते हो चलो सबस्क्रें करते हैं इस मैं पर या मैंने ये इनारा करIES या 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 आक आपको ऐसेल लगाने में परशानी होती है कटना ही आती है या समझ नहीं आता चोटी मोटी कोई भी महाँ पर आपको सर्च करके निकालना पर दो आप इसमें ग्रों में अकॉंट खुला लो यहां पर देख रहे हो किस तरह से यूज़ कर सकते हो इंट्राइड में 15 मिनट का अपना अलग माच होए और 30 मिनट और इन सब चीजों का अलग माच होता है तो वो सब चीज़े हम लुग यहां पर लगा करके देख सकते हैं, अनलेसिस कर सकते हैं, तेकनिकल अनलेसिस आज की स्टाट करते हैं, इस वीडियो की सबसे पहले हम लोग देखेंगे है वीकली टाइम फ्रेम के उपर, कि मार्केट में क्या चल रहा है मूड क्या है मार्केट का तो मार्केट ये पूरा वीक जो था पूरा बेरिश रहा है एक हमारा यहाँ पर लेवल था ये जो लेवल आ रहा है ना पिछली हाई ते ले करके अब तक का एक मिनिट यह लेवल है और इस लेवल का यहां पर breakout होता हुआ नजर आ रहा है अगर आप ध्यान से देखोगे यह जो लेवल था जो support बना हुआ था मिशली काफी टाइम से यह support मार्केट ने ब्रेक कर दिया ब्रेक आउट दे दिया इसका लेवल है 44,199 पर मार्केट क्लोज दिया है लेकिन जो लेवल था अपना वह था हैं वहाँ पर देखेंगे क्या महौल है हाँ डेली चार्ट पर भी अगर हम लोग आएंगे तो आपको को एक चीज नजर आएगी यहां पर देखो मार्केट यहां से कई बार यह देखो गिरा लेकिन यह सपोर्ट तोड़ नहीं पा रहा था मार्केट ने इसका ब्रेक डाउन इंटेंसिटी जिससे आपको कलर चेंज कर दों तो यह देखो यह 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 यहां पर बनी हुई है अगर उपर देखेंगे यह देखो तो इसी तरह से यह देखो यह देखो यह देखो यहां पर नजार आ रहा है जिसका मार्केट ने ब्रेकडाउन दे गिया वीकली टाइम फ्रेम पर भी देखो यहां पर ब्रेकडाउन मिल गिया अब इसी स्विंग का हाई और लो लेकर के हम लोग यहां पर फेबोनाची रिट्रेस्मेंट का यूज करेंगे यह आगे हमारा फेबोनाची रिट्रेस्मेंट यह मार्केट का लो है और यह है मार्केट का हाई मतलब इस प्रीवियस स्विंग का हाई यह था और यह लो था तो देखो अगर नेक् 3,500 मोटा माटी अगर पकड़ें तो यही रेंज निकल करके आ रही है मार्केट की इसे भी मैं डार्क कर देता हूँ लेकिन अभी यहां पर एक टौिस्ट है और वो ट्विस्ट क्या है मैं वो भी आपको बताओंगा बीच देखो मार्केट continues low है यह यह लो अगर तूटता है यह लो अगर तूटता है ना तो यह लो तूटने के बाद जो हमारा next target बनेगा वो बनेगा 43,518 का लेकिन उसके लिए यह लोड तूटना बहुत जरूरी है मार्केट ने एक breakdown तो दे दिया है लेकिन यह मार्केट का लोड तूटना बहुत जूरूरी है अब इस लेवल का जो golden zone है हम लोग उसे देखेंगे कि मार्केट में जो resistance है maximum resistance कहा है तो फेबोनाची retracement आपको शायद अगर पता होगा तो बहुत अच्छी बात है नहीं पता है तो 0.6 से लेके 0.5 का जो level होता है इस level पर market बहुत ही अच्छी तरह से एक retrace करती है यह resistance बनाती है अगर नीचे से उपर आ रही है तो और अगर उपर से नीचे जा रही है तो support का काम करती है तो इस level को mark करेंगे यह हमारा maximum maximum resistance बन करके आ रहा है अब यह retracement को बन कर देंगे क्योंकि मार्केट में breakdown मिला हुआ है इसलिए हम लोग down side के ही यहाँ पर level देखेंगे और intra day में हम लोग देख लेंगे यहाँ पर अभी आप लोग अगर यहाँ पर trade लेना चाहते हो तो market का थोड़ा सा उपर जाने का वेट करो थोड़ा सा market gap up कुल के हाई यह gap down कुल करके थोड़ा सा उपर जाए जब थोड़ा सा लगभग इस candle के 50% के आस पास भी market जब आएगा उसके बाद जब negative pattern बनेगा तो वहां से हम लोग यहाँ पाद एक negative trade ले सकते हैं तार्गेट बनेगा निगेटिव ट्रेड हम लेकिन लेंगे कहां कॉंटिटी कहां बढ़ाएंगे जब यह मार्केट का लो टूट जाएगा 44,127 का जो लेवल है यह टूटने के बाद ही हम लोग यहां पर कॉंटिटी इंग्रीज करेंगे जो स्विंग ट्रेडर्स हैं जो वीकली और पोजिशन ट्रेड लेते हैं उनके लिए लेवल जो बनेगा 43,496 का यह लेवल तैयार खड़ा हुआ है लगबग 500 के आसपास यह ल करना है पहले तो मैं यह करवटा देता हूं एडेंस ओल्डर जो वीकली टाइम पर दिखरा हैं लोगों को सॉरी डेली टाइम फ्रेम पर वह बहुत ही अच्छा काम करता दिखेगा पोजिशनल ट्रेड्स के लिए लेकिन जब देखो अगर मैं इन लेवल को अभी हटा दू ुए तो देखो मार्केट ने क्या किया मार्केट यहां जैंत मार्केट चल लाए लोग लोवर यहां पर पanorडा हूं लेकिन अब यहां पर इस एरिया में मार्केट ने आकर क्या किया है इस एरिया में मार्केट ने आ करके देख लो अगर तो मार्केट ने एक हम लोगों को यहाँ पर केंडल स्टिक दी है जो की बुलिश केंडल डेखरोग क्या हो Is Therebased विधंती हरे बॉटम इन के जितने यहां पर सेलर से उतने आयां इसके लिए हम लोगों को क्या करना परएगा एक और यहां पर हम लोग वॉल्यूम का इंडिकेटर लगाएंगे लगेगा जो वॉल्यूम का इंडिकेटर लगेगा हम लोगों का तो फ्यूचर्स के चार्ट पर देख लेंगे हम लोग यहां पर वॉल्यूम का इंडिकेटर देखो इंट्राडे में जितने यहां पर लास्ट टाइम पर बायर्स आये हुए हैं ना सेलर्स उतने नहीं आये लेकिन प्रीवियस सेलर्स से ज्यादा सेलर्स फिर भी आये हुए हैं अब इसी को अगर हम लोग देखेंगे पंदरा मिनट के चार्ट फ्रेम पर तो देखो बायर्स कितने जादा यहां पर मौझूद है भी यानि वॉल्यूम जो था वो बाइंग साइड में कितना हाईली वर्ड रहा है अब इसी को डेली टाइम फ्रेम पर एक बार चेक आउट करेंगे डेली टाइम फ्रेम पर वॉल्यूम घटता हुए नजर आया है जो कि एक सेंटीमेंट ऐसा है कि मार्केट थोड़ा सा बुलिश होने को रेडी है पर कितना बुलिश में चीज यह है मार्केट अगर बुलिश होगा भी तो कितना बुलिश होगा मार्केट सिर्फ उतना बुलिश होगा जितना मार्केट गैप खुलके एक बुलिश है अपनी आनलेसिस को आगे बढ़ाते हैं देखते हैं कि हम लोगों कि क्या होने वाले है अब देखो यह हम लोगों का 15 मिनट का चार्ट फ्रेम है हम लोग इंट्रा डे के लिए करेंगे यहाँ पर तो यह मार्किट का हाई है यह यहां पर फैबोनाची का यूज करेंगे यह मार्केट के लोगों पकड़ेंगे यह मार्केट का हाई हो गया हाई को छोड़ देंगे स्विंग पकड़ेंगे लास्ट जो रेजिस्टेंस बना हुआ था ठीक है वो है यही यह लेविल अब देखते हैं आपर तीजों को मार्क करते हुँ चलेंगे सबसे पहले देखेंगे रेजिस्टेंस हमारा कहां पर निकल के आ रहा है जो स्ट्राइए जिरो पोईंट पॉइंट सिक्स से लेकर पहला ताओ लेविल इसे मार्क करेंगे पूरा इसे देख रहों यह एक स्ट्रॉंग रेजिस्टेंस की तरह बहेव करता नजर आ रहा है अब मार्केट अगर लोड तोड़ता है अपना पहले चीज़ तो 0.786 यह भी एक रिट्रेस्मेंट का लेवल होता है वह सकता है मार्केट थोड़ा बहुत ऊपर जाए मार्केट ऊपर जाकर के या तो यहां कह इसे रेजिस्टेंस लेकर के मार्केट नीचे आए या तो फिर इसी लेवल से रेजिस्टेंस लेकर मार्केट नीचे आए अब देखना यह पड़ेगा कल के दिन मार्केट कहां से रेजिस्टेंस लेकर के नीचे ड्रॉप डाउन होता है तो अब यह दो लेवल से हमारे बन वेन तरा नेक्स्ट सपोर्ट बनने वाला है ठीक है मारकेट से लोली आएए यह थे यहाउची से आएगा लेकिन यहां पर यह सपोर्ट बनेगा मैट आप देखते हैं ट्रेड कैसे करना है inflict day में देखो फिलाल मार्केट में इस लेवल को हटा देते हैं पांच मिनिट के टाइम फ्रेम पर चलेंगे अब देखेंगे ट्रेडिंग साइकॉलोजी क्या होने वाली है इस लेवल को भी मार्क करके चलेंगे क्योंकि यह भी रेजिस्टेंस का लेवल है अब करने से पहले आप लोगों और मेरी लास्ट वीक या उस से पहले की और ज्यादा वीडियो आपने देखी होंगी टेक्निकल वीडियो तो उसमें आपने एक चीज्वी नोटिस जरूर किया होगा मैं हमेशा डिमांड जोन और सप्लाइज जोन का जो कॉंसेट होता है उसके उपर काम करता हुआ ज्यादा नजार आता हूं तो अपने उस डिमांड जोन का जो कॉंसेफ्ट वाले लेवल्स हैं एक बर उस पर भी देख लेंगे कि मार्केट क्या एक तरह है किस तरह से मार्केट ने बिएव दिया है तो यह देख लो हमारे लेवल्स बने हुए है डिमांड जोन के अब देखो जो Demand Zone और Supply Zone का Concept होता है ना वो concept ने होता है कि अगर price यह Supply Zone है यहां से चली है लगभग 50% से या लगभग इस level पर आएगी yearnie 50% के आपस या नहीं आईगी तो at least इसे तो touch करेगी ही करेगी लेकिन इस level में price को आना ही होगा वो भले एक दिन यहाँ पर चलती रहा है, दो दिन चलती रहा है, तीन दिन चलती रहा है, चलने के बाद में यहीं से price भले उपर चली जाए, लेकिन price को यहाँ आना दरूर है, अगर swing trade करेंगे हम लोग, तो उसमें देखेंगे कि अगर हम लोगों ने यहाँ कहीं पर position देख लेते हैं, कहीं न कहीं कुछ तो दिखेगा, देख लो यहाँ पर देख लो, यह देख लो दिख गया example, देखो, market में यहाँ पर entry बनी, यह hammer पर entry बनी, अपना stop loss यहाँ कहां रहता, यहाँ रहता, stop loss, यह entry बन जाती, अब यहाँ से, देख लो, दुबारा sell हिट करने के लिए market नहीं आया, यहाँ हमारा stop loss हिट करने market नहीं आया, price गई नीचे उपर, नीचे उपर, कहीं पर भी रही है, अपने इसी level पर चलती रही, डरते हैं अगर, अगर आपका यह concept होता, कि या तो SL लूँगा, या तो target लूँगा, तो फिर, इस time नहीं, एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, आपका क्या आता, target, यहाँ पर भी target आ गया, लेकिन, यह देखो, deep, target आता हो, नजर आया, वहराल, य यहाँ पर तो निकली जाते है, इतना target बहुत है, तो यही कहता है, demand zone, supply zone का concept, कि अगर price यहाँ पर से चल रही है, तो बहुत ज़्यादा हाई चांस है, कि इस level से नीचे के level पर आएगी, और नीचे के level से उपर के level पर जाएगी, लेकिन, बहुत बार ऐसा हो कभी नहीं, कि price कभी तो resistance को तोड़ेगी, कभी तो support को तोड़ेगी, देखो यहाँ पर support को तोड़ा market ने, तोड़ने के बाद में, वापस यहाँ पर इससे support बना के price उपर जा रही है, अब यहाँ पर scenario अगर इन levels की देखे हम लोग, तो हमें नजर क्या आ रहा है, हमें यहाँ पर market खु के थोड़ा उपर जाती है, उसके बाद नीचे, वही sentiment यहाँ पर भी नजर आ रहा है, यह market gap खुले, और उसके बाद market थोड़ा सा उपर जाने के बाद में, नीचे आना शुरू हो जाए, market का sentiment अभी तक यही नजर आ रहा है, अब हम लोग देखते हैं, कि हमें trade कैसे करना ह चलते हैं, अपने प्रीवेस वाले चार्ट के उपर, मारा प्रीवेस चार्ट जो था, यह आगए अपने प्रीवेस चार्ट पे, लोगों, market यहाँ पर resistance ले, यहाँ पर resistance ले, कहने का मतलग यह है, कि जहाँ पर भी market resistance लेने के बाद में, TRS जानते हूँ न, सॉरी, डैमर ब लेवल निकले, या तो फिर, यहाँ पर वापस आके, market retrace करेगा, तो यहाँ से हम लोग entry बनाएंगे, और उसके बाद quantity कहां बढ़ाएंगे, quantity बढ़ेगी हमारी इस लेवल को तोड़ने के बाद में, तो हमारा target बनेगा, वो बनेगा, यह 43,944 वाला, यह हमारा final target होगा, यही हम लोग trade करते हुए नजार आएंगे, मंडे के दिन, यह intraday के आपके level है, और अगर bullish रहा market, तो bullish होने के chance बहुत जादा तो नहीं दिख रहे हैं, फिर भी एक बार हम लोग bullish के यहाँ पर level निकाल ही लेते हैं, यह market के last swing का high था, और यह था low, अगर देखो 0.5 से ले 299 के पास में, और अगर market bearish रहता है, तो यह थोड़ा सा यहाँ पर आ जाएगा, थोड़ा सा support और resistance अपने से उपर नीचे होते रहते हैं, ठीक है, लेकिन market अगर bullish होता है, तो फिर उस scenario में हम लोग क्या करेंगे, अगर market इस resistance को तोड़ता है, इस resistance को तोड़ता है, पहली चीज़ को हमारा जो level बन रहा है, वो बन रहा है यह वाला, 44,300 को अगर cross करता है, तो हम लोग एक bullish trade ले सकते हैं, लेकिन market बहुत ही literary होना चाहिए यहाँ पर, क्योंकि बीच में यहाँ पर 0.786 का level आ रहा है, जो कि एक market को slow down करता है, या तो फिर वहाँ से भी market retracement ले सकती है, तो इस चीज़ का ध्यान देंगे, अगर आप risky trader हो, तो आप यहाँ पर एक call की side बना सकते हो, लेकिन अगर आप perfect trade पकड़ना चाहते हो, तो इस resistance को तोड़ने देना, उसके बाद ही, जब market इसको तोड़ने के बाद में इसका high लिख लेगा, तब एक safe trade लेना, level कर आए लेवल रहेगा, यह वाला, यह level है, 44,580 का, 44,580 का level है, इस level तक हम लोग call की entry में बैठ सकते हैं, इस से जाधा expect मत करना call में, क्योंकि market bearish है, bullish का यहाँ पर scenario बहुत कम बन रहा है, यह मैंने वरसे वाई सा बना दिया है, कि अगर ऐसा होगा, call में, अगर trade लेने वाल होग तो call में हम लोग ले सकते हैं, यह हमारे level रहेंगे, वरना नहीं, वरना हम लोग देखेंगा put का trade, अब कैसे लेना है, कहां पर लेना है, यह सारी मैंने आपको theory बता दी है, levels निकाल के दे दी है, I hope Monday को आप profit अच्छा करके निकालोगे, और teammate से अपने कुछ profit घर लेके जा चैनल के उपर बने रहें, bell icon दबादें, ताकि जब भी मैं next video लाओं आपके लिए, तो आप उस video की notification मिल सके, यह video आपको पसंद आई हो, तो video को like कर देना, channel को subscribe कर देना, मिलता हूँ किसी, और next valuable video में धन्यवाद